A very good morning friends और आज हम बात करने वाले हैं GURU JAMBESHWAR UNIVERSITY OF SCIENCE AND TECHNOLOGY, जो कि आपका HISAR HARYANA में है। अगर इसकी ओवरऑल आप एन आई आर एफ रैंकिंग देखेंगे तो वो आपकी जो है 84 के अराउंड है, जिसमें इंजीनियरिंग वगैरह भी आपका काउंट है। लेकिन जब आप PHARMA की बात करते हैं तो यहाँ पर जो इसकी रैंकिंग है वो आपकी 35 है, जो एन आई आर एफ रैंकिंग है, और एक ओवरऑल हम कह सकते हैं कि अच्छी इसकी जो है रैंकिंग है PHARMA की कैटेगरी में, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज जो हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। जब हम फर्स्ट स्लाइड पे चलते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो यूनिवर्सिटी है ये आपकी स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, मीन्स जो है ये हरियाणा गवर्नमेंट के अंडर आती है, और यहाँ सीटें भी जो हरियाणा के कैंडिडेट्स हैं उनको ज़्यादा मिलेंगी। टोटल सीट्स आपकी 45 हैं, जिसमें से 85% जो सीट्स हैं वो हरियाणा के जो रेजिडेंशियल हैं उनके लिए रिजर्व्ड है। बाकी 50% सीटें पे ऑल इंडिया कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनका एडमिशन होता है। तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए पॉइंट है। और ये 50% सीटें ऑलमोस्ट हमेशा फिल रहती हैं। हरियाणा के कैंडिडेट्स को थोड़ा एडमिशन लेने में आसानी होती है यहाँ पर, क्योंकि रिजर्व है। सीट्स देखेंगे, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में आपकी 15 सीट्स हैं, सूटिक्स में 15 सीट्स हैं, फार्माकोलॉजी में 10 हैं, और जो है आपका कोग्नोसी में 5 सीट है। तो टोटल आप करेंगे तो 45 सीट्स हैं आपकी m.pharma में, और एक अच्छी सीट्स ये हैं कि हम इजीली इन्हें कह सकते हैं। अगर आप एडमिशन की बात करें या थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन और सीट्स जो हैं कि दो सीटें जो हैं या इन 45 सीटों से जो अलग हैं वो सुपर न्यूमरी जो है girl child, single girl child, ये हरियाणा गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं कुछ कि आ, किसी फैमिली में अगर सिंगल गर्ल चाइल्ड है या टू गर्ल चाइल्ड है तो उनको अलग से कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। तो दो सीटें हैं कि एक सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए है, एक सीट है आपकी नॉर्थ ईस्ट ईस्टर्न कैंडिडेट के लिए, और ए या फिर जो कोविड में किसी के पेरेंट्स का डिसीज्ड हुआ है तो उसमें उनको एक सीट मिली हुई है। एक सीट है कश्मीरी माइग्रेंट के लिए, जो हमेशा हर जगह हर इंस्टीट्यूट में रहती है कश्मीरी माइग्रेंट्स के लिए। और आपकी एक दो सीटें हैं जो आपके GJU के एम्प्लॉयज़ हैं उनके किसी सन एंड डॉटर को यहाँ पर एडमिशन लेना है। और इन कैंडिडेट्स की जो ये एक्स्ट्रा सीट्स हैं फोर्टी फाइव से अलग, इनकी फ़ीस भी जो है वो कम है, और इनके लिए जो है दूसरी स्कीम्स भी यहाँ पर हैं। तो ये एक इनके लिए थोड़ा सा प्लस पॉइंट है। फॉर्म एंड फीस की बात करें तो फॉर्म जो है आपके जून के फर्स्ट वीक में आ जाते हैं, हालांकि वीडियो भी जून के फर्स्ट वीक में ही है, तो आई थिंक जल्दी ही ये इनके फॉर्म आउट हो जाएंगे।
एडमिशन जो है वो gpat के बेस पे होता है, लेकिन नॉन gpat क्वालिफाइड भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनको एडमिशन लेने के लिए यहाँ पर एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता है। gpat जो स्टूडेंट्स है, क्वालिफाइड स्टूडेंट्स है, उनको कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है। जो नॉन क्वालिफाइड है उनको एंट्रेंस देना पड़ता है और उन, उन वो जो एंट्रेंस लेते हैं उसके बेस पर ये एक अपनी मेरिट लिस्ट लगाते हैं जिससे एडमिशन होता है। तो यानी दोनों कैंडिडेट्स क्वालिफाइड भी और नॉन क्वालिफाइड भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक यहाँ पर इम्पॉर्टेंट बात है कि जो आपकी स्कॉलरशिप है वो सिर्फ gpat क्वालिफाइड कैंडिडेट्स को मिलेगी जिनका एडमिशन gpat के बेसिस पे हुआ है। अगर किसी का एडमिशन एंट्रेंस एग्ज़ाम के बेस पे हुआ है तो उसको कोई स्कॉलरशिप नहीं मिलती है, क्योंकि gpat की स्कॉलरशिप आपका ए आई सी टी, ए आई सी टी देता है और जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो आपका कंडक्ट करा रहा है ये जे जे यू। तो सिर्फ gpat क्वालिफाइड कैंडिडेट्स को स्कॉलरशिप है। Someone ask me about the M B A, किसी ने एम बी ए के बारे में मुझसे यहाँ पूछा था कि एम बी ए में एडमिशन का क्या प्रोसीजर है। तो PHARMA में, फार्मास्यूटिकल मैनेजमेंट में यहाँ पर एम बी ए नहीं होता है। जो एम बी ए में जैसे यहाँ पर फाइनेंस में है, मार्केटिंग में है, तो वो आपका कैट का जो एग्ज़ाम होता है उस बेस पे होता है और कैट के एग्ज़ाम के लिए जो है एक ग्रेजुएशन एलिजिबिलिटी रहती है हमेशा ही। तो ये एक पॉइंट था कि आपका जो है एम बी ए में जो एडमिशन है वो कैट बेस पे होता है और इसमें PHARMA स्टूडेंट्स के लिए एम बी ए नहीं है और ना ही वहाँ पर जो है आपका gpat कहीं पर लगता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके लिए ज़रूरी था समझना। नेक्स्ट अगर हम दूसरी इन्फॉर्मेशन की बात करें तो जो आपकी फॉर्म की फ़ीस है जनरल कैटेगरी के लिए वो आपकी बारह सौ रुपये है, छः सौ रुपये आपकी फ़ीस है बीसी कैंडिडेट्स ऑफ हरियाणा और तीन सौ रुपये E W S and S C candidates. और एक क्वेश्चन जो आपका रहता है कि अगर हम दो सेपरेट प्रोग्राम्स में अप्लाई करते हैं, हालांकि यहाँ पर आप सिर्फ एम फॉर्म में अप्लाई करेंगे, लेकिन अगर आप एम फॉर्म के साथ साथ कोई और एम एस सी या कहीं एम टेक में कोई अप्लाई करता है तो उसको अलग से फ़ीस देनी पड़ती है, सेपरेट फॉर्म फ़ीस जो है उसको वो भरनी पड़ती है। यानी आप जितने अलग-अलग प्रोग्राम्स में अप्लाई करेंगे उतनी आपको जो फ़ीस है वो देनी पड़ेगी अलग से फॉर्म में। तो ये क्वेश्चन जो है आपका ये रहता है हमेशा ही। नेक्स्ट हम बात करें course fee and refund policy. जो कोर्स फ़ी है मेरे हिसाब से ठीक है, जितना इनका इंस्टीट्यूट्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, फैसिलिटीज़ हैं, उसके हिसाब से ठीक फ़ीस है। तो सिक्सटी एट थाउजेंड के करीब आपकी पर एनम की फ़ीस है और इसमें से भी कुछ दो तीन हज़ार रुपये जो है आपको जब आपका एम फॉर्म पूरा हो जाता है तो रिफ़ंड हो जाते हैं। अदर सेमेस्टर जो आपका रह जाएगा थर्ड एंड फोर्थ सेमेस्टर, तो उसमें आपका कुछ चौंतीस हज़ार रुपये फ़ीस ये लेते हैं। रिफ़ंड पॉलिसी इनका देखना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं फिर विड्रॉ कर लेते हैं और ये जनरली उन स्टूडेंट्स के लिए होता है जिन्होंने मल्टीपल फॉर्म्स भरे हैं। अब किसी ने कोई हरियाणा से है और उसने एम यू का फॉर्म भी भरा है और आपका जे जे यू का भी भरा है, तो ये दोनों में हमेशा ही स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं और फॉर्म भरते हैं दोनों का।
तो यहाँ पर इन्होंने एक आपका डेट मेंशन की होती है एडमिशन की, उससे पहले अगर आप बताएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट या एटी परसेंट रिकवर हो जाती है। अगर आप जो है एडमिशन डेट जो है उसके पंद्रह दिन बाद बताएंगे तो आपको एटी परसेंट, फिर अगर आपने तीस दिन बाद बताया तो फिफ्टी परसेंट, और अगर आपने तीस दिन से भी और बाद बताया है तो आपको ज़ीरो परसेंट। अब यहाँ पर एक बात थोड़ी सी और इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर जैसे लिखा है हंड्रेड परसेंट फीस रिफंड, तो कभी भी हंड्रेड परसेंट फीस रिफंड नहीं होगी। यहाँ पर आपके एटलीस्ट फाइव थाउजेंड रुपये जो है वो आपके कट करके देते हैं। यहाँ पर लिखा है हंड्रेड परसेंट, लेकिन पाँच हज़ार रुपये आपको कट करके मिलेंगे। ऐसा इनका प्रोस्पेक्टस में लिखा है कि जो प्रोसेसिंग चार्जेस हैं वो ये आपसे कलेक्ट करते हैं। बाकी जो है आपका जितना भी ये फ़ीस है उसमें आप फाइव थाउजेंड माइनस करके ही चलें अगर आप रिफ़ंड कराते हैं तो। तो ये आपका रिफ़ंड पॉलिसी है इनकी। नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पर एक मेन जो है प्लेसमेंट का। प्लेसमेंट का आप देखें तो ग्राफ जो है वो नीचे गिरता गया है इस यूनिवर्सिटी का, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ज़ीरो हो गया है। जैसे आप देखेंगे नीचे जो है यहाँ पर twenty five student, thirty students M pharm के प्लेस हुए हैं, लेकिन जैसे ही आप ऊपर की तरफ देखते हैं 2018-19 तो वहाँ पर एम फॉर्म स्टूडेंट्स का नाम नहीं है। हालांकि दस स्टूडेंट्स को, आठ स्टूडेंट्स को ये प्लेस करवाते हैं, लेकिन इन रिसेंट ईयर में नाम नहीं। और बीच में एक बहुत बड़ा गैप है जहाँ पर आपका डेटा नहीं है। 2011 से 2017 के बीच का जो आपके चार पाँच साल है उनके बीच का जो डेटा है वो नहीं डाला है, और ये डेटा जो है इनकी साइट पे प्रेजेंट है, तो आप भी देख सकते हैं। अदर फैसिलिटीज़ की बात करें तो वो बहुत सही है, लाइब्रेरी इनकी बहुत अच्छी है, पिक्स भी हैं आई थिंक स्लाइड्स में लास्ट में। उसके साथ वाईफाई कैंपस है, वायरलेस और वायर्ड नेटवर्क दोनों से। हॉस्टल्स अच्छे हैं, wifi, RO, water cooler, LED TV, geyser वगैरह पे प्ले प्लेग्राउंड। ये बॉयज़ हॉस्टल की बात हो रही है। गर्ल्स हॉस्टल में इन्होंने बताया हुआ है beauty parlour, cosmetic shops, photocopy की शॉप, ये सब आपकी आसपास हैं, ऐसा इन्होंने गर्ल्स हॉस्टल के पास बताया है। लेकिन हॉस्टल्स जो हैं वो ठीक है, यहाँ पर अच्छे हॉस्टल्स हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन लेबोरेटरी ये आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, और ऑलमोस्ट सभी इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर अवेलेबल हैं जो एम फॉर्म में आपको चाहिए होते हैं, वो सब अवेलेबल कराए हुए हैं। एजुकेशनल लोन स्कीम है, अर्न वाइल लर्न स्कीम है, जिसमें आपको वॉलंटियर बनाया जाता है, तो कुछ वो आई थिंक दो हज़ार या पच्चीस सौ रुपये कुछ आपको ऐसा वो देते हैं अर्न वाइल लर्न स्कीम में। और बहुत सारी स्कीमें हैं, आई थिंक इसमें पेंशन स्कीम है या आपका जो है इंफॉर्मेटिव सेंटर वाला वगैरह की फैसिलिटीज़ हैं। कैरियर काउंसलिंग का एक इनका जो है वो रहता है जो मेन रोल है, तो वो सारी चीज़ें हैं। अब हम कैंपस की पिक्स की बात करें तो मेन गेट है, ये इनका ऑडिटोरियम है, लाइब्रेरी है, तो कैंपस इनका ठीक है और बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं। लेकिन थोड़ा सा डाउट मुझे जो रहता है वो आपका प्लेसमेंट का रहता है। मोस्टली जो स्टूडेंट्स कंफ्यूज्ड होते हैं वो होते हैं GJU या एमडीयू में। एमडीयू में तो बिल्कुल ही आप स्कॉलरशिप देखेंगे तो वो सॉरी जो प्ले प्लेसमेंट है वो बिल्कुल नहीं आता है, लेकिन यहाँ पर जैसे इन्होंने डेटा दिया है तो शायद पॉसिबल है कि यहाँ पर प्लेसमेंट होती हो, लेकिन कोई डेटा नहीं है कि आ, कितना पैकेज दे रहे हैं, कौन सी कंपनी आ रही है, तो ये एक थोड़ा सा डाउट क्रिएट करता है। So I hope you like the video, you can press the subscribe button. Thank you so much and all the best for your coming exam and admission.